वैदिक होम रेमिडीज में आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब चरूर करें क्योंकि समस्त वेदों का ग्यान ही वैदिक ग्यान है दोस्तों, डिप्रेशन होने पर आप क्या करते हैं? क्या आप ये जानते हैं कि डाइट में थोड़े बहुत बदलाव करके भी आप डिप्रेशन से निजात पा सकते हैं? हाली में हुई एक रिसर्च के मताबिक, खाने पीने की कई ऐसी चीजे हैं जिनके सेवन से मूट फ्रेश होता है दर असल इन चीजों को खाने से शरीर में कुछ ऐसे हार्मोंस का स्त्राव होता है जिस से मूट ठीक हो जाता है अगर आपको भी डिप्रेशन की समस्या है तो इन मसालों को डाइट में सेवन करना आपके लिए फायदे मन्त हो सकता है कई बार ऐसा होता है कि हम तनाव दूर करने के लिए दवाईयां लेना शुरू कर देते हैं लेकिन हर बार दवा लेना सहिन नहीं है ऐसे में आप चाहे तो किचन में मुझूद कुछ मसालों के इस्तेमाल से भी तनाव को दूर कर सकते हैं जिसमें सबसे पहले है दालचीनी दालचीनी में एक अलग सी महक होती है ये दिमाग को एक्टिव रखने का काम करती है इसके साथ ही ये मूड को भी अच्छा रखती है और यादास बढ़ाने में भी मददकार है दूसरा है केसर केसर को खुशी का मसाला कहा जाता है अध्यानों की माने तो केसर के इस्तेमाल से टेंशन दूर होती है ये मूड को लाइट करने का काम करता है तीसरा है हल्दी, पीली हल्दी के इस्तेमाल से भी मूड अच्छा होता है इसमें एंटी इंफ्लामेटरी और एंटी ऑक्सिडेंट की अच्छी मात्रा पाई जाती है जिससे मूड बहतर रहता है इसी तरह वैदिक होम रेमिडीज के अगले एपिसोड में हम आपके लिए आईरवेट से जुड़ी गरेलू और रोचक जानकरियां लेकर वापस आएंगे तब तक आप वीडियो को लाइक और शेर करें अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो वैदिक ज्यान को बनाए रखने के लिए सब्सक्राइब्स और बैल आइकन पर क्लिक जरूर करें थैंक्स फॉर वाचिंग